दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि Samsung A10s mobile का vibration motor किस तरह तब्दील करेंगे। तो दोस्तों, सबसे पहले आपने इसका सिम ट्रे निकाल लेना है। सिम ट्रे निकालने के बाद इसका बैक कवर खोल ले। बैक कवर खोलने के बाद इसको खींचना नहीं है, क्योंकि इसके फिंगर का जो रिबन होता है उसका जैक मेन बोर्ड पे लगा होता है। तो उसका जैक निकालने के बाद इसका बैक कवर को हटा दे और इसके नीचे हिस्से के जितने भी पेचे सारे पेच खोल ले, क्योंकि इसका जो वाइब्रेटर होता है वो नीचे हिस्से में होता है। उसके बाद एक कवर हटा दे और इसका चार्जिंग फ्लैश स्टिक का जैक निकाल कर इसका एंटीना केबल जो है वो डिस्कनेक्ट कर दे और इसका सब बोर्ड मोबाइल के पैनल से बाहर निकाल दे। सब बोर्ड के नीचे आपको एक गोल सा दिखाई देगा, ये इसका वाइब्रेटर होता है। तो आप इस चिमटी चिमटे की मदद से इसको बाहर निकाल ले। तो दोस्तों, इसका वाइब्रेटर है। अब इसमें दूसरा नया वाइब्रेटर लगा ले। तो दोस्तों, इसको बिल्कुल सीधा लगाना है, उसी तरह लगाना है जिस तरह आपने निकाला था। इसके पॉइंट वहीं पर आने चाहिए, क्योंकि सब बोर्ड पे जो उसके पॉइंट होते हैं इसके साथ लगते हैं तो ये काम करता है। अगर इसमें थोड़ा सा भी फ़र्क हुआ तो फिर ये काम नहीं करेगा। अब इसमें सब बोर्ड लगा ले और इसमें चार्जिंग फ्लैश स्टिक का जैक लगा के एंटीना का जो वायर है वो कनेक्ट कर दे और इस पर वो कवर लगा ले। जब कवर सही तरह से बैठ जाए तब इस पर पेच लगा देना है। तो दोस्तों, पेच लगाने के बाद, बैक कवर लगाने के बाद इस पर वही पेच लगा ले जो पेच आपने इससे उतारे थे, दूसरे पेच नहीं लगाओगे, क्योंकि अगर आपने इस पर बड़े पेच लगा दिए तो ये नीचे स्क्रीन में चले जाएंगे और आपकी स्क्रीन को तोड़ देंगे। पेच लगाने के बाद इस पर बैक कवर लगा ले। बैक कवर लगाने से पहले finger ribbon, finger print ribbon का जो जैक होता है वो जैक लगा ले, उस पर बैक कवर सीधा रखकर साइड से थोड़ा सा जोर दे दे तो ये खुद ब खुद फिट हो जाएगा, ज़्यादा जोर देने की ज़रूरत नहीं है। और आखिर में इसमें सिम ट्रे लगा ले। तो दोस्तों, वीडियो देख, देखने का बहुत बहुत शुक्रिया।